Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम VDO यानी विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर ग्राम विकास अधिकारी के बारे में बात करेंगे। इसमें जो स्ट्रेटजी हो सकती है, री एग्ज़ाम जो 2018 में हुआ था उसके बाद से इस बार जो दिसंबर तक ये एग्ज़ाम होने वाला है उसके बारे में यहाँ पर बात करेंगे कि लास्ट थ्री मंथ में हम किस तरह से कौन-कौन से टॉपिक कवर कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर सेल्फ स्टडी के लिए क्या-क्या चीज़ें किस तरह से कवर करनी है, कौन से टॉपिक का वेटेज ज़्यादा रहता है उसके बारे में बात करेंगे। लास्ट में इस वीडियो के अंत में हम पेड ग्रुप के बारे में भी बात करेंगे। यहाँ पे ये जो चीज़ें बताई जा रही हैं आपको सेल्फ स्टडी में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी। सबसे पहले किस मोड में एग्ज़ाम होता है, तो ऑफलाइन मोड में एग्ज़ाम होता है। दो घंटे का इसमें पेपर होता है। अगर 2018 की बात करें तो उस एग्ज़ाम में अगर पीईटी के थ्रू दूसरा VDO का एग्ज़ाम होता है तो हो सकता है उसके paper pattern में या फिर उसमें जो मैक्सिमम मार्क्स रखे जाते हैं या निगेटिव मार्किंग रखी जाती है उसमें डिफरेंस आ सकता है। दो घंटे का इसमें पेपर हुआ था पिछली बार 2018 में और री एग्ज़ाम में भी यही वाला पैटर्न रहेगा। पूर्णांक था यहाँ पर 300 नंबर का, निगेटिव मार्किंग थी एक बटे दो की, यानी 50% की निगेटिव मार्किंग थी पिछले साल के हिसाब से, मतलब 2018 के हिसाब से। इस बार भी ये 50% की निगेटिव मार्किंग रहेगी, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कट ऑफ में। आगे बात करते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चन डेढ़ सौ रहते हैं और एक क्वेश्चन का जो है दो मार्क्स रहता है, यानी एक क्वेश्चन अगर गलत हो गया आपका तो आपका फिफ्टी परसेंट नंबर कट जाएगा, मतलब एक नंबर आपके कट जाएंगे। कौन कौन से यहाँ पे टॉपिक आते हैं, तो जीएस जीके आता है जो फिफ्टी क्वेश्चन में रहता है। हर क्वेश्चन का दो नंबर मतलब हंड्रेड मार्क्स का रहता है। हिंदी जो है पचास क्वेश्चन रहता है, हंड्रेड मार्क्स का रहता है। रीजनिंग की बात करें तो पचास क्वेश्चन रहता है और हंड्रेड मार्क्स का रहता है। अब यहाँ पे टोटल बात करें तो डेढ़ सौ क्वेश्चन तीन सौ मार्क्स। अब आगे बात करते हैं, ये जो एग्ज़ाम है VDO का एग्ज़ाम, सबसे पहली बात तो ये डीप फैक्ट बेस्ड एग्ज़ाम है, मतलब आपको पूरा फैक्ट जो है वो पता होना चाहिए। अगर कोई चीज़ें कम चर्चित हैं तो वो एग्ज़ाम में आने की संभावना ज़्यादा रहती है, जो चीज़ें चर्चा में रहती हैं कॉमन है वो एग्ज़ाम में नहीं आता है, तो डीप फैक्ट इसमें पूछा जाता है। अगर कोई युद्ध की बात करें तो अगर प्रथम द्वितीय तृतीय अगर युद्ध हुआ है तो द्वितीय पूछ लिया जाएगा, उसमें जो संधि हुई है वो सब पूछ ली जाती है। तो इस तरह से एग्ज़ाम होता है VDO का। आगे बात करें जीएस की, अब सबसे पहले तीन ही आते हैं, जीएस, उसके बाद हिंदी और रीजनिंग। जीएस में ज़्यादा यहाँ पे फोकस करने की ज़रूरत होती है क्योंकि हिंदी 50% से ज़्यादा क्वेश्चन लोग सॉल्व कर लेते हैं अगर हिंदी मीडियम से रहते हैं तो। और रीजनिंग के क्वेश्चन भी इतने टफ नहीं आते कि आप लगभग जो है उसका जो है सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट तक अटेम्प्ट कर सकते हैं वहीं पर बैठ के अगर आप अपना दिमाग लगाएं तो क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं। जीएस आपको रट के जाना पड़ेगा क्योंकि ये रटने वाला एग्जाम है, फैक्ट पूछा जाता है और आपको सभी चीज़ें पता होनी चाहिए। जीएस में सबसे पहले बात करें तो करंट अफेयर लास्ट सिक्स मंथ का कंप्लीट करंट अफेयर आपको पता होना चाहिए। यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू ये एग्जाम होता है और आजकल यूपी ट्रिपल एस सी अगर आपने पीईटी का पेपर देखा होगा या फिर लेखपाल का पेपर देखा होगा तो करंट जो है काफ़ी डीप में पूछा जा रहा है, बहुत चर्चित चीज़ें नहीं पूछी जा रही हैं। तो इसमें जो है पुरस्कार सम्मान वो वाले जो सभी आपको पता होना चाहिए, तो जो कॉमन नहीं रहते हैं वो भी आपको पता हो जाएंगे। पुस्तक लेखक जो कम चर्चित रहते हैं वो भी पूछ लिए जाते हैं आजकल। मौद्रिक नीतियाँ जितनी भी बैंकिंग से संबंधित रिपोर्ट आती हैं वो सभी रिपोर्ट आपको पता होनी चाहिए।
इकोनॉमिक्स से संबंधित आरबीआई का कोई ऐप आया है या फिर कोई ऐसा ऐप आया है जिससे जो है चीज़ें आसान हो रही हैं मौद्रिक मतलब इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, तो वो सभी ऐप्स वगैरह भी पूछ लिए जाते हैं। इसके अलावा दिवस और थीम पूछ ली जाती है। अंतर्राष्ट्रीय समझौते पे आज आजकल ज़्यादा क्वेश्चन बन रहे हैं, तो समझौते पता होने चाहिए। खास करके भारत ने अगर किसी देश के साथ समझौता किया है तो किस चीज़ पे वो समझौता किया गया है और किन दो देशों के बीच में भारत ने किसने भारत ने किसके साथ ही समझौता किया है, तो ये सब चीज़ें आजकल ज़्यादा पूछी जा रही हैं। आगे बात करते हैं इतिहास की, तो सबसे पहले मॉडर्न हिस्ट्री से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें राष्ट्रीय आंदोलन और पुराने वाले जो सामाजिक वाले धार्मिक वाले आंदोलन थे वो वाले और आदिवासी वाले आंदोलन, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जो ये राष्ट्रीय आंदोलन है इसमें कॉमन चीज़ें नहीं पूछी जाती हैं, आपको सब चीज़ें पता होनी चाहिए, लेकिन क्वेश्चन थोड़ा घुमा के पूछा जा सकता है, जिसमें स्टेटमेंट वाइज भी क्वेश्चन आता है इसमें। और आपको क्रोनोलॉजी पता होनी चाहिए, कब क्या हुआ था, उसमें कौन कौन इन्वॉल्व थे ये भी पता होना चाहिए। और ये पेपर जो है कभी कभी काफ़ी टफ भी हो जाता है, पीसीएस के एग्जाम के लेवल को इसका जीएस छू सकता है। तो इस तरह से हमें सभी चीज़ें कवर करनी है। एंशिएंट हिस्ट्री की बात करें तो प्रशासन से संबंधित सभी चीज़ें और जो कम चर्चित राजवंश होते हैं, छोटे-छोटे राजवंश, उसकी स्थापना किसने की थी और अंतिम राजा कौन था, इससे क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं। अशोक के जितने अभिलेख हैं उनसे किसी भी अभिलेख से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो सभी रटे होने चाहिए, सभी अभिलेखों में क्या-क्या लिखा हुआ है वो सब पता होना चाहिए और कहाँ से मिले हैं। मिडवल हिस्ट्री में प्रशासन के बारे में जो भी उनका प्रशासन था, प्रशासनिक जो तरीके थे, कर प्रणाली थी, वो सभी क्वेश्चन। इसके अलावा उस टाइम पे जो विदेशी यात्री आए थे इनसे काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अलावा राजवंश की क्रोनोलॉजी आपको पता होना चाहिए। आगे बात करते हैं भूगोल की, तो जनगणना से हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन अभी 2011 के बाद से 2021 तक अभी कोई जनगणना इस बार भी नहीं हुई है, इसलिए अब धीरे-धीरे जनगणना के क्वेश्चन आने कम हो गए हैं, लेकिन इसको पता होना चाहिए क्योंकि हर बार इनसे क्वेश्चन बनता है। वन रिपोर्ट से क्वेश्चन आता है। एमएसपी अगर रिसेंट वाली जो भी निर्धारित हुई हो, चाहे वो खरीफ की हो चाहे रबी की हो, तो उस फसल का एमएसपी पूछा जाता है। सभी फसलों का एमएसपी आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा कृषि से संबंधित जितनी रिपोर्ट आई हो, कौन से राज्य में क्या होता है ज़्यादा, ये सभी चीज़ें, या फिर भारत का स्थान इसमें कित-, अ, कौन सा है, तो ये सब चीज़ें पूछी जाती हैं। सौर प्रणाली से संबंधित क्वेश्चन आते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देश, मुद्राएं, राजधानी, देश में जितने भी देश आपको पता, मतलब विश्व में जितने भी देश हैं, आप महाद्वीप वाइज सारे देश आपको याद होना चाहिए। राजधानी तो कम से कम याद हो जानी चाहिए। और मुद्राएं जो हैं यूरोप वाली मुद्राएं और भारत के आसपास की जो कंट्रीज़ हैं उसकी मुद्रा पता होना चाहिए। पहाड़, झील, नदी, झरना, ये सब चीज़ें, नदियों में जो सहायक नदियाँ हैं इनसे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। विश्व की बात करें तो यहाँ पे मैपिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अब बस आपको मैपिंग पाँच मिनट डेली देख लेंगे तभी एग्जाम तक कवर हो जाएगा। आप एक कॉन्टिनेंट उठाइए, एक महाद्वीप उठाइए, उसमें जो जो कंट्रीज़ हैं कौन सी सीमा किससे लग रही है, बस आप रटना नहीं पड़ेगा, उसको दो बार देखिए, तीन बार देखिए दिन में। अगर कमरे में लगा है तो पाँच मिनट खड़े हो जाइए वहाँ पर, देखेंगे तो क्लियर हो जाएगा मैपिंग। इसके अलावा द्वीपीय देशों की स्थिति, अगर द्वीप वाला कोई देश है तो द्वीपीय देशों की आजकल राजधानी भी पूछी जाती है काफ़ी ज़्यादा। जो छोटे छोटे कंट्रीज़ होते हैं, जैसे उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के बीच में जो कैरेबियन कंट्रीज़ आते हैं, छोटे छोटे देश आते हैं, उनसे कई क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं राजधानी से रिलेटेड या फिर मैचिंग से रिलेटेड। इसके अलावा विश्व की जो नदियां हैं इनका उद्गम कहाँ हो रहा है, खास करके जो यूरोप की नदियां और रशिया में जितनी भी नदियां हैं वो उनका उद्गम कहाँ होता है और कौन से सागर में गिरती हैं। खास करके काला सागर और कैस्पियन सागर और भूमध्य सागर में जो जो नदी आके गिरती है पूछ लिया जाता है कि एक पर्टिकुलर नदी दे दी जाती है और पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किस सागर में गिरती है या फिर कैस्पियन सागर में इनमें से कौन सी नदी नहीं गिरती है। इसलिए जितने भी सागर में जो जो नदी आके गिरती है वो आपको पता होना चाहिए। आगे बात करें पॉलिटी की तो एक से इक्यावन ए तक सभी आर्टिकल एकदम रटे होने चाहिए, इनमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, उसके जो पार्ट हैं वो भी रटे होने चाहिए। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, इनसे रिलेटेड जो भी अनुच्छेद हैं वो पता होना चाहिए, इनका काम क्या है और ये ये किन किन लोगों का अपॉइंटमेंट करते हैं, राष्ट्रपति किसको किसको अपॉइंट करता है, ये सभी चीज़ें पता होनी चाहिए। संसद के जो भी नियम है, संसद में जो जो काम होता है, किस टाइम पे पूरे दिन का क्या क्या काम, प्रश्नकाल कब है, शून्यकाल कब है, तो ये सभी चीज़ें आपको संसद के सभी नियम पता होना चाहिए। संविधान सभा, जिस तरह से संविधान का निर्माण हुआ था उसके पहले जो संविधान सभा बनी थी उसमें कौन कौन से मेंबर थे, किसका क्या काम था, कौन सी समिति के कौन अध्यक्ष बने थे, कौन सी उप समिति के कौन अध्यक्ष थे, ये सभी चीज़ें पूछ ली जाती हैं संविधान सभा के बारे में। प्रस्तावना से कई क्वेश्चन आते हैं, तो प्रस्तावना अभी एग्जाम को काफ़ी दिन है तो आप प्रस्तावना पूरा रट सकते हैं या फिर लिख के चिपका सकते हैं, डेली दे, देखेंगे, एक बार पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा। प्रस्तावना पूरा रट लीजिए, यही सबसे अच्छा है, उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी जो आप प्रस्तावना के थ्रू कवर कर सकते हैं। आगे बात करते हैं इकोनॉमिक्स की, तो इसमें पुरानी जो योजनाएं हैं, जो लूसेंट में दी हुई योजनाएं हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। पुरानी योजनाओं के वर्ष मैचिंग में आते हैं। पंचवर्षीय योजनाओं से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, खास करके जो बीच में गैप आया था पंचवर्षीय योजनाओं में जितने जितने गैप आए थे वो ईयर आपको क्लियर होने चाहिए। इसके अलावा बैंक जो है, कौन सा बैंक जो कब बना था, सभी बैंक नहीं, जो सरकारी वाले बैंक होते हैं जैसे पंजाब नेशनल बैंक है या फिर एसबीआई है, ये सब कभी कब बने थे, या फिर कोई वित्तीय संस्था है इसका निर्माण कब हुआ था, यूटीआई का निर्माण कब हुआ था, तो ये सब ईयर पूछ लिए जाते हैं या फिर मैचिंग में आते हैं। मुख्यालय भी उस, उसके पता होना चाहिए। प्रमुख रिपोर्ट जो भी आरबीआई वगैरह से रिलेटेड या फिर नीति आयोग की कोई रिपोर्ट आई है तो वो सभी रिपोर्ट पता होना चाहिए। कौन सी समिति किस चीज़ के लिए थी, पुरानी जो समितियां थी आपको ये भी लूसेंट में मिल जाएगा, पुरानी समितियों की रिपोर्ट पूछ ली जाती है। इसके अलावा कौन उसके अध्यक्ष थे और जो रिसेंट वाली रिपोर्ट होती है उनसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। एनवायरनमेंट की बात करें तो प्रमुख अधिनियम जैसे पर्यावरण संबंधी जितने अधिनियम हैं, कुछ वन अधिनियम है, पर्यावरण अधिनियम है या फिर जानवरों से रिलेटेड टाइगर वाला, हाथी वाला, तो सही बहुत सारे ऐसे अधिनियम हैं। इसके अलावा आय व्यय, खनन से रिलेटेड या फिर विक्रय से रिलेटेड या फिर जो है श्रम से रिलेटेड, जो भी मजदूरी से रिलेटेड जितने भी अधिनियम हैं उनके ईयर इंपॉर्टेंट है। पर्यावरण संबंधी जो संस्थान है उनकी स्थापना कहाँ पर हुई है, उनका मुख्यालय कहाँ पर है, किस सन में इसकी स्थापना हुई थी, ये भी इंपॉर्टेंट है। ग्रीन हाउस गैसेस के बारे में हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैसेस नहीं है या फिर इनमें से किसका योगदान ग्रीन हाउस गैसों में सबसे ज़्यादा होता है। तो ग्रीन हाउस गैसेस के बारे में सभी चीज़ें पता होना चाहिए, एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए इसका। ओजोन डिप्लीशन के लिए जो जिम्मेदार गैसेज होती हैं, इन दोनों में ग्रीन हाउस में और ओजोन डिप्लीशन वाले में, इसमें जो डिफरेंस थोड़ा बहुत होता है उसको आपको पता होना चाहिए। आगे बात करते हैं हिंदी के बारे में। ये तो पूरा जीएस का सेक्शन हो गया। हिंदी में आपको कुछ ऐसी चीज़ें आएंगी जिसमें आप बिना पढ़े भी उसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन एक बार अच्छे से इसको पढ़ना भी पड़ेगा। समास वगैरह इसके नियम पता होने चाहिए, संधि, कारक, विलोम, रस, अलंकार, पर्यायवाची, तद्भव तत्सम, लोकोक्ति और मुहावरा और अनेकार्थी शब्द, इनमें सबसे ज़्यादा, इनसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा आपको गद्यांश पे दिया जाता है जिसका आपको आंसर देना होता है। रीजनिंग की बात करें तो रैंकिंग से, शब्दक्रम से, सीरीज से, वर्णमाला टेस्ट से जो लेटर्स होते हैं उनसे। इसके अलावा कैलेंडर से, दिशा से, घड़ी से, तर्क से, कथन जो कथन कारण वाला होता है उनसे क्वेश्चन पूछा जाता है। ये वाला दोनों टॉपिक जो है इसमें आपको उतनी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी आपको सभी कॉन्सेप्ट इसके भी क्लियर होने चाहिए क्योंकि आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर पाएंगे। क्योंकि जीएस में अगर कोई चीज़ बहुत टफ आ जाता है तो वो किसी को नहीं आता है और वही जो है कट ऑफ को कम करने का काम करता है। और ये जो दोनों टॉपिक है इनसे आप अपने मार्क्स को इंक्रीज कर सकते हैं हिंदी और रीजनिंग से। ये तो बात हो गई सेल्फ स्टडी की। या पेड ग्रुप की बात करें, इस तरह से आप सभी चीज़ें खुद से भी कर सकते हैं या फिर पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें हर संडे को टेस्ट होता है। हर संडे का टेस्ट, अभी जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ आज है बीस तारीख है, बीस अक्टूबर, अभी तक सात टेस्ट हो चुके हैं। अगर आप ज्वाइन करते हैं तो सभी पुराने टेस्ट भी आपको मिल जाएंगे जो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। उसमें पूरा एक्सप्लेन्ड आंसर की भी आपको साथ में ही मिल जाएगी जो आप आसानी से देख के एक क्वेश्चन के माध्यम से वो जो पूरा टॉपिक होता है वो आपका क्लियर हो जाएगा। इसलिए मैंने केवल उसमें पचास क्वेश्चन रखे हैं जिससे आपको ज़्यादा पढ़ना ना पड़े, क्योंकि आंसर की पे ज़्यादा फोकस किया गया है कि एक जो टॉपिक आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसका डिटेल आपको पता हो हो सके, कोई भी क्वेश्चन उस टॉपिक से बने तो सॉल्व हो जाए। इसके अलावा ये जो आंसर की है उसी दिन शाम को भेजी जाएगी आपको जिस दिन ये टेस्ट होगा। और ये टेस्ट के नंबर कितने होंगे ये भी फिक्स नहीं है। जैसे अगर आपका एग्जाम दिसंबर में होता है, दिसंबर में होता है तो पूरा दिसंबर तक चलता रहेगा, हर संडे संडे आपको टेस्ट मिलते रहेंगे। लेकिन बात करें अगर जनवरी में पेपर होता है तो थोड़ा इसको एक्सटेंड भी किया जा सकता है। लेकिन अगर ये जुलाई अगस्त अगले साल तक ये एग्ज़ाम होता है, ऐसा पॉसिबल नहीं कि अगले साल तक हो, लेकिन अगर इस ऐसा केस होता है कि बहुत ज़्यादा एक्सटेंड हो गया तब इसको बंद कर दिया जाएगा। ग्रुप चालू रहेगा, आप वहाँ से चीज़ें ले सकते हैं, लेकिन आपको कंटेंट हो सकता है प्रोवाइड करना बंद हो जाए क्योंकि तब तक पीसीएस का भी एग्ज़ाम आने वाला हो जाएगा।
इंपॉर्टेंट नोट्स आपको मिलेंगे, जो भी शॉर्ट नोट वगैरह होते हैं सिलेबस वाइज, जिससे आपकी आसानी से चीज़ें क्लियर हो सकें, आपको ज़्यादा टाइम ना लगे पढ़ने में, लेकिन आपको जो एग्ज़ाम के लेवल पे जो चीज़ें पूछी जाती हैं वो आपकी क्लियर हो सके। इंपॉर्टेंट क्विजेज भी आपको डेली प्रोवाइड हो जाएंगे। बहुत सारे क्विज ऑलरेडी उसमें पड़े हुए हैं, अगर आप ज्वाइन करते हैं तो डायरेक्टली आपको बहुत सारे क्विज मिल जाएंगे जो आप लगातार सॉल्व कर सकते हैं। इसमें इसके अलावा इसकी जो कॉस्ट है वो 500 है, इसकी फ़ीस 500 है, जो आप पेटीएम के माध्यम से या फिर गूगल पे के माध्यम से या फिर कोई भी आपके पास ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हो उसके माध्यम से आप इसको पेमेंट कर सकते हैं। पूरा पेमेंट का डिटेल लेने के लिए और जितना भी जानकारी अभी मैंने दी उसको डिटेल में लेने के लिए आप 7355459135 पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जिसमें आपको सभी चीज़ें प्रोवाइड कर दी जाएंगी, किस तरह से पेमेंट करना है या फिर किस तरह से आपको चीज़ें यहाँ पे मिलेंगी। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much for watching Breaktime Classes.